हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम class 12th के physics के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे जो हमारे Board exam में बार-बार पूछे जाते हैं। तो कृपया इसे लास्ट तक देखिएगा क्योंकि यह सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए बारी-बारी से देखते हैं प्रश्नों को। और आज का फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है अनंत, शून्य, plus five centimetre, minus five centimetre. तो सभी को मालूम होगा कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होती है। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब कैसा होता है। तो जितना बड़ा वस्तु रहेगा उतना ही बड़ा प्रतिबिंब बनेगा, यानी कि जितना बड़ा वस्तु रहेगा उतना ही बड़ा प्रतिबिंब बनता है समतल दर्पण में, याद रखिएगा। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण होने वाला है तो आप अंत तक जरूर देखिएगा। लेंस के द्वारा कितने प्रतिबिंब बनेंगे यदि वस्तु को प्रधान अक्ष पर रखा जाए। यहाँ पे लिखा गया है, यहाँ पे लेंस है और यहाँ पे म्यू वन है और यहाँ पे म्यू टू है और यहाँ म्यू थ्री है और यहाँ पे म्यू फोर है। तो यहाँ पे पूछा है प्रधान अक्ष यानी कि मुख्य फोकस। तो मुख्य फोकस में क्या होता है, इसमें या तो नीचे का प्रतिबिंब लेंगे या तो ऊपर का प्रतिबिंब लेंगे। तो ऊपर का लेंगे तो म्यू वन और म्यू टू है, तो इस प्रकार से ऑप्शन बी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपकी मर्जी है, यहाँ पे या तो नीचे का प्रतिबिंब ले सकते हैं या ऊपर के, तो दो ही प्रतिबिंब बनेंगे प्रधान अक्ष पर जब वस्तु को रखेंगे तो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप भी कितने भी रहें तो आप भी ज्ञात कर सकते हैं। और यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न आपके सामने है कि वायुमंडल की अनुपस्थिति में पृथ्वी से आसमान का रंग दिखाई देगा। तो सभी को मालूम होगा कि वायुमंडल की अनुपस्थिति में पृथ्वी से जब आसमान को देखते हैं तो उस समय काला प्रति-, पर-, प्रतीत होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जब हम लोग अंतरिक्ष से पृथ्वी को देखते हैं तो नीला प्रति-, प्रतीत होता है और सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य लाल रंग का होता है और नारंग, नारंगी का सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है। और, और क्या होता है कि सिग्नल के रूप में लाल रंग का उपयोग किया जाता है। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं कि एंड गेट का बूलीय व्यंजक क्या होता है। तो इसमें और अधिक जानकारी जानेंगे, मात्र तीस से चालीस सेकेंड में चार क्वेश्चन का आंसर आपको मालूम हो, होगा अभी ही कि एंड गेट का बुलिय व्यंजक क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, A dot B बराबर वाई, ये एंड गेट का बुलिय व्यंजक होता है। और ए प्लस बी बराबर वाई ये होता है और गेट का बुलिय व्यंजक, और ए डॉट बी बार बराबर वाई ये होता है नेंड गेट का, नेंड गेट का बुलिय व्यंजक होता है। नेंड गेट जो बना होता है वह एंड गेट से ही बना होता है, और और गेट से जो बना होता है वह नॉर गेट बना होता है। तो ए डॉट सॉरी ए और बी बार बराबर वाई ये नॉर गेट का बुलिय व्यंजक हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप भी आसानी से याद कर सकते हैं, मात्र दो याद करेंगे तो आपको चार याद हो जाएगा, हो जाएगा। और गेट का याद कर लीजिएगा और एंड गेट का याद कर लीजिएगा। बार चढ़ाएंगे तो नॉर हो जाएगा और बार चाहेंगे तो यहाँ पे नेंड हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि दशमिक संख्या 25 को द्विआधारी में लिखें। तो सबसे पहले इसको लघुत्तम देंगे 25 को, तो 25 में 2 से भाग देंगे तो यह 12 बार में और यहाँ पे 1 हो जाएगा, और फिर से 2 और फिर से 6। जब फू जब सेम टू सेम अगर कट जाएगा तो 0 देंगे, शेष नहीं बचेगा। अगर अगर नहीं कटेगा तो यहाँ पे एक शेष जरूर लिखेंगे, और यहाँ पे 2 से फिर भाग देंगे तो 3 हो जाएगा, और फिर यहाँ पे 0 हो जाएगा क्योंकि यह फुल फुल कट गया है। और फिर यहाँ से 2 से भाग देंगे तो यहाँ पे एक शेष बचेगा और यहाँ पर भी एक शेष बचेगा। तो इसमें क्या होता है, 1 0 0 1 1, तो नीचे से ऊपर की तरफ हम लोग ले जाएंगे, यानी कि इसे ज्ञात करने के लिए नीचे से ऊपर की तरफ तीर इस तरह से खींच देंगे तो यह हो जाएगा 1 1 0 0 1 और बेस में 2, क्योंकि दो, दो आधारी संख्या पूछा है। तो 1 1 0 0 1 देखेंगे किस ऑप्शन में है, तो यह है ऑप्शन नंबर सी में। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी भी अंक को आप ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे 11 है तो 11 को हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ से 2 से भाग देंगे तो 2 से भाग देंगे तो यहाँ पे एक शेषफल बचेगा तो यहाँ पे 5 हो जाएगा। फिर 2 से भाग देंगे फिर एक शेषफल बचेगा तो यहाँ पे 2 हो जाएगा, और फिर यहाँ पे 2 से भाग देंगे तो यहाँ पे शेषफल 0 बचेगा और यहाँ पे 1। तो इस प्रकार से यहाँ नीचे से ऊपर तीर ले जाएंगे तो 1 0 1 1, ये 11 का द्विआधारी संख्या है। आप किसी भी अंक को ज्ञात कर सकते हैं बिल्कुल ही आसानी तरीके से। तो अगर सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये चैनल जो बना है सिर्फ आपके लिए ही बना है। आप जैसा चाहेंगे वैसा ही चैनल के माध्यम से प्रोवाइड, प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है संरक्षी, असंरक्षी, कहीं संरक्षी वहीं और कहीं असंरक्षी, और डी है कोई नहीं। तो ये तो मालूम होगा कि विद्युत स्थिर विद्युत क्षेत्र जो होता है वह संरक्षी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। आइए सेवन नंबर प्रश्न को देखते हैं। ये बार बार पूछा जाता है कि किसका अस्तित्व संभव नहीं है। तो हम लोग पढ़े होंगे कि क्वांटमीकरण यानी क्यू बराबर एन ई, ये उसी पर आधारित है और ये आवेश होता है, और एन बराबर जो होता है एन बराबर वन टू थ्री ला डैश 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 एन तक, तो क्यू बराबर एन ई पर ही आधारित है ये। तो इसमें क्या होता है कि इसका मान अस्तित्व संभव नहीं है, तो एन के जगह पर पहले एक दशमलव छः गुने दस के पावर माइनस उन्नीस से गुना करेंगे, एन के जगह पर एक, एक रहकर, तो एक रखेंगे तो ये तो सही हो जाएगा, और यहाँ पे अस्तित्व संभव नहीं है, नहीं पूछा है, तो ये, ये तो इसका अस्तित्व है। और जब दो से गुना करेंगे तो तीन दशमलव हो जाएगा, क्योंकि सोलह दूनी बत्तीस, तो तीन दशमलव दो ये भी अस्तित्व में है। और फिर तीन से गुना करेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा, चार दशमलव आठ, तो ये तो ऑप्शन में है ही नहीं। और फिर चार से गुना करेंगे तो सौ चौका चौंसठ यानी कि छः दशमलव चार, ये भी अस्तित्व में है, लेकिन ये ऑप्शन नंबर जो सी है ये नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी भी अंक को आप आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। और बात करें आठ, आठ नंबर प्रश्न की, तो विद्युत हीटर में जिस पदार्थ का उपयोग किया जाता है वह पदार्थ कौन सा होता है? तो सभी को मालूम होगा, ये तो बहुत ही आसान प्रश्न है, लेकिन ये बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसका विद्युत हीटर में नाइक्रोम का उपयोग करते हैं और टंगस्टन का वहाँ उपयोग करते हैं, फिलामेंट के रूप में टंगस्टन का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और नाइन नंबर प्रश्न आपके सामने है कि निम्न में से कौन सा फोटोन के संवेग को व्यक्त करता है? पी, पी बराबर यानी कि संवेग बराबर क्या होगा? तो यह जो व्यक्त करता है यह करता है एच अपॉन लेमडा की, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और फोटोन की कुल ऊर्जा जो होती है एच न्यू के बराबर होती है फोटोन की ऊर्जा, याद रखिएगा फोटोन की कुल ऊर्जा एच न्यू के बराबर होती है, ये, ये जरूर याद रखिएगा। या तो ये पूछेगा या तो ये पूछेगा, दोनों में से एक जरूर पूछेगा। तो चलिए दसवां प्रश्न को अच्छे से देख लेते हैं कि नाभिक की त्रिज्या की कोटि, तो त्रिज्या की कोटि जो होता है वह दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखेगा। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक एंगस्ट्रॉम कितने मीटर के बराबर होता है, तो दस के पावर माइनस दस मीटर के बराबर होता है एक एंगस्ट्रॉम, ये जरूर याद रखेगा। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा।
तो आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं कि विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस भाग में हाइड्रोजन की लाइमन श्रेणी पाई जाती है। तो लाइमन श्रेणी जो पाई जाती है सबसे निचले भाग में, यानी कि पराबैंगनी भाग में, यानी कि option number B sorry D इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आइए बारह नंबर प्रश्न के बारे में जान जानते हैं कि अल्फा कण है इलेक्ट्रॉन, हीलियम का परमाणु, हीलियम का नाभिक और हाइड्रोजन का नाभिक। तो अल्फा कण जो होता है यह होता है हीलियम का एक नाभिक। मान लीजिए ये परमाणु है और परमाणु में जो नाभिक रहता है वह पॉजिटिव रहता है, हमेशा पॉजिटिव, और नाभिक में जो पाया जाता है वह प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है, लेकिन कुछ स्थितियों में न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता है। जैसे हाइड्रोजन वह तत्व है, इसमें ओनली हाइड्रोजन के नाभिक में ओनली प्रोटॉन ही नाभिक में पाया जाता है, ये जरूर याद रखिएगा। इस पर एक क्वेश्चन पूछा जा, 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 जाता है, जो नेक्स्ट नंबर प्रश्न को देखेंगे तो उसमें पता चल जाएगा। और तेरह नंबर प्रश्न है कि परमाणु के नाभिक में अवश्य रहेगा, चाहे न्यूट्रॉन हो या ना हो, लेकिन प्रोटॉन रहेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रोटॉन की खोज एक सूत्र होता, सॉरी एक ट्रिक होता है कि ईंटा पर गोल्डी नाचे, ईंटा पर गोल्डी नाचे, गोल्डी नाचे। तो इलेक्ट्रॉन की खोज टॉमसन, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन और न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था, याद रखेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न है, ये नेंड गेट के बुलिय व्यंजक हम उस समय समझाए थे कि नेंड गेट का बुलिय व्यंजक क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले एंड गेट का जो होता है, एंड गेट का, तो एंड गेट में होता था कि ए डॉट बी बराबर वाई, तो वही नेंड गेट का पूछा है तो इस पर बार चढ़ जाएगा, ठीक। तो बार यहाँ पे चढ़ा देंगे तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये एंड गेट का हो जाएगा, ये नॉर गेट का हो जाएगा और ये और गेट का हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि ट्रांजिस्टर की रचना में प्रयुक्त सर्वाधिक सामान्य पदार्थ क्या होगा। तो ट्रांजिस्टर में जो प्रयुक्त जो पदार्थ होता है, सामान्य पदार्थ, वह सिलिकॉन होता है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे सुचालक कौन सा पदार्थ होता है, सबसे अधिक सुचालक, तो वह चांदी होता है, याद रखेगा। यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सिलिकॉन। और यहाँ पे जी ए पी संधि द्वारा यानी गैप संधि द्वारा अधिकांश प्रकाश उत्सर्जित होता है, तो वह करता है लाल और हरा को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
कि एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना हुआ प्रतिबिंब होता है। तो सबसे पहले बताना चाहते हैं कि एक सरल सूक्ष्मदर्शी से जो बना प्रतिबिंब होता है काल्पनिक व सीधा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूरदर्शी की अंतिम प्रतिबिंब बनता है तो वह वास्तविक व सीधा बनता है, यानी कि अब ऑप्शन नंबर जो सी है ये वास्तविक और सीधा बनता है। और जो मानव के रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वह वास्तविक और उल्टा बनता है, लेकिन रेटिना उसको परिवर्तित करके वास्तविक व सीधा हम लोग को परिवर्तित करता है, लेकिन सबसे पहले वास्तविक और उल्टा ही प्रतिबिंब बनता है, याद रखिएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और बात करें अठारह प्रश्न की कि ध्रुव प्रबलता की बीमा होती है, तो काफ़ी बार हम बता चुके हैं कि ध्रुव प्रबलता की बीमा I L होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और I T जो है ये आवेश की बीमा होती है, और आवेश की बीमा या तो I T दिखाई देगा या तो ए टी दिखाई देगा, दोनों में से एक जरूर रहेगा बोर्ड एग्जाम में, सेम टू सेम क्वेश्चन। और यहाँ पे प्रश्न है उन्नीस नंबर प्रश्न की तांबा होता है, तो हम बताए थे एक के वीडियो में कि लौह चुंबकीय पदार्थ के उदाहरण और प्रतिचुंबकीय और अनुचुंबकीय। तो तांबा जो होता है यह प्रतिचुंबकीय पदार्थ का एक उदाहरण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिचुंबकीय पदार्थ में कौन-कौन से पदार्थ आते हैं, तो वह आता है बिस्मथ, चांदी, जस्ता, ये महत्वपूर्ण उदाहरण होती है, और प्लेटिनम भी आता है, आदि आता है। और लौह चुंबकीय में क्या होता है, इसमें लोहा, F E, F E, nickel और कोबाल्ट आता है लौह चुंबकीय में। और अनुचुंबकीय में प्लेटिनम आएगा, मैग्नीज आएगा और ऑस्मियम आएगा और प्लेडी, प्लेडियम भी आएगा, याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। और बीसवां नंबर प्रश्न है कि आवेश का एस आई मात्रक क्या होता है, तो आवेश का एस आई मात्रक जो होता है उसका मात्रक कूलम होता है। ये नहीं पूछेगा तो इसमें से जरूर पूछेगा कि एम्पियर जो होता है वह धारा का मात्रक होता है, और वोल्ट जो होता है विभवांतर या वोल्ट का मात्रक होता है, विभवांतर या विभव का मात्रक वोल्ट होता है। फैराडे जो होता है वह विद्युत धारिता का मात्रक फैराडे होता है, याद रखें, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस प्रकार से हम टॉप 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल से नए जुड़े हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।